हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल CreateWealthWithAbhi के साथ। फ्रेंड, आज संडे है और जैसा कि हम हमारे जो संडे को हम एक वीडियो लेके आते हैं <clears throat> उसमें कुछ शेयर्स हैं जिनके बारे में हम डिस्कस करेंगे और इसमें दो पैनिक स्टॉक हैं उनके बारे में भी हम डिटेल्स देखेंगे, जिसमें मैंने एक में पोजीशन बना ली है और एक में अभी मैं ट्राई कर रहा हूँ। फ्राइडे से मैं ट्राई कर रहा हूँ, मिल नहीं पा रहा है, अपर सर्किट लग रहा है और यहाँ से मुझे वो कई टाइम्स होते हुए दिख रहे हैं शेयर। तो उन सब के बारे में हम जानेंगे, बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो बने रहिएगा वीडियो में। तो आइए जो हमारा पहला शेयर है उसके बारे में देखते हैं। जो हमारा फर्स्ट शेयर है goenka diamond and jewellery limited. इसमें दो तीन चीज़ें ध्यान देने वाली हैं। बहुत ही मतलब माइक्रो कैप कंपनी है, निन्यानवे मतलब सौ करोड़ की कंपनी है। और इसमें आप देखोगे जो इसकी बुक वैल्यू है वो सेवन पॉइंट सिक्स सिक्स, लगभग साढ़े सात रुपये से ज़्यादा इसकी बुक वैल्यू है। और अभी शेयर ट्रेड कर रहा है तीन रुपये पंद्रह पैसे पे। इनका जो आ, काम है <clears throat> वही आ, ये business diamond and jewellery engage in the business of cutting and polishing diamonds and manufacturing and training diamond jewellery. तो बेसिकली ये ज्वेलरी इसमें डील करते हैं, उनके डिज़ाइन वगैरह, पॉलिश वगैरह, ये सब चीज़ें करना। तो और ये आप देखो company almost debt free, almost debt free. ये चीज़ हमें आ, मैंने इसमें देखा और एक्चुअली मैं इसको एक रुपये से मॉनिटर कर रहा था, बट मैं कभी आ, इसके डिटेल्स को नहीं देखा और इसका थोड़ा डेप्थ बहुत ज़्यादा था, इस वजह से मुझे एंट्री कभी लेने का मन नहीं किया। बट अभी क्या है कि इसमें मुझे थोड़ा सा अच्छा दिख, यहाँ पे आप देखोगे तो अभी जो ये जून का जो इनका रिजल्ट था बहुत ही ज़बरदस्त रिजल्ट था। उसके बाद भी सितंबर में भी रिजल्ट लगभग एक करोड़ की इनकी सेल्स हुई थी, नॉट बैड, ठीक ठाक था। और जो यहाँ पे सबसे अच्छी देखने वाली बात आपको मैं दिखाता हूँ ये है कि यहाँ पे आप देखोगे इन्होंने जो इनका ये रिजर्व था, रिजर्व को अब ये अपना बढ़ा के दो सौ ग्यारह करोड़ का रिजर्व इन्होंने कर लिया है, सितंबर क्वार्टर का ये डिटेल है। और जो ये आप ये देख रहे हो, जो इनकी बारोइंग चल रही थी एक सौ चौरासी, एक सौ छिहत्तर, उसको घटा के केवल फोर करोड़ की अब बारोइंग इनके पास रह गई है। तो कंपनी ऑलमोस्ट डेप्थ फ्री हो चुकी है। ये चाहते तो इसको भी खत्म कर सकते थे, आने वाले समय में हो सकता है नेक्स्ट क्वार्टर तक इस चीज़ को भी ये खत्म कर दें। तो जब देखिए कंपनी का क्या है कि इसकी जो भी अर्निंग हो रही थी वो इनका सबसे ज़्यादा पैसा तो लोन में ही चला जा रहा था। तो अभी क्या है, अभी यहाँ पे अब हालात सब कुछ थोड़ा आ, सही होता हुआ दिख रहा है और इसीलिए इस पे देखोगे तो लगातार सर्किट पे सर्किट लगा जा रहा है। और देखोगे आप प्रमोटर्स के पास भी अच्छी खासी होल्डिंग है और प्रमोटर्स का कॉन्फिडेंस बना है, इन्होंने अभी तक कोई भी अपनी होल्डिंग जरा सा भी कम नहीं किया है। डीआईज ने भी यहाँ पे भरोसा जताए हुए है और अभी तक पोजीशन बना के रखी है। पब्लिक के पास 38.38% का माल है। पब्लिक में भी आप अगर देखोगे डिटेल तो इसमें बड़े बड़े एच एन आई और सारी लोग हैं इसमें। तो आइए एक बार इसका टेक्निकल हम देख लेते हैं। इसका मैंने ये वीकली चार्ट ओपन किया है और आप इसमें देखो एक चीज़ नोटिस करने वाली बात है, यहाँ पे ये चीज़ देखोगे शोल्डर इसका, और ये राउंडिंग बॉटम पैटर्न में कितना बढ़िया इसने कप बनाया, और ये इसका राइट शोल्डर, और उसके बाद इसने यहाँ से ब्रेकआउट दिया। और मैं और इसका वॉल्यूम आप देखिए, एक बार यहाँ पे वॉल्यूम हुआ था, ठीक है, उसके बाद क्या गजब की रैली आई, फिर यहाँ पे सेम ये वॉल्यूम यहाँ पे बहुत ही अच्छा वॉल्यूम है, और ये जो ब्रेकआउट दे दिया है यहाँ पे फेल हो गया था ब्रेकआउट, और आप देखोगे ये कितने साल का ब्रेकआउट है, 2015 के लेवल का ब्रेकआउट है, 2015, तो आप समझ सकते हो पंद्रह सात साल का ब्रेकआउट है, और कंपनी डेप्थ फ्री हो चुकी है। तो जो इसका टारगेट निकल के आता है, जो टेक्निकल टारगेट इसका निकल के आता है वो ये निकल के आता है एग्जैक्टली, आप देखोगे ये एग्जैक्टली ये टारगेट निकल के आ रहा है यहाँ पे ये, और यहाँ पे आप देखोगे एक रेजिस्टेंस भी है, ये लेवल इसका रेजिस्टेंस फेस कर सकता है यहाँ पे। तो अभी यहाँ पे 96% ऑलमोस्ट डबल, चार रुपये पंचानवे अगर हमें यहाँ से इसका टारगेट है, लेकिन अभी जो करंट में जो प्राइस चल रहा है वो है यहाँ पे, अगर हमें यहाँ पे एंट्री मिल जाती है तो अब खैर इसमें अभी ट्वेंटी फोर परसेंट का अभी इसमें पोटेंशियल बचा है जो टेक्निकल। उसके बाद ये हो सकता है एक बार रीटेस्ट करने की भी ट्राई करें इस लेवल के बाद, यहाँ पे रेजिस्टेंस है, बट इतने वॉल्यूम के साथ इतना सब कुछ अच्छा है तो मे बी ये रुके ना, क्योंकि यहाँ पे जैसे ही ये जाएगा यहाँ पे फिर से एक बहुत ही अच्छा कप एंड हैंडल फिर से यहाँ पे पैटर्न एक जनरेट होगा, और यहाँ से जो आएगा इसका, और इस कंपनी का अगर हम एक बार लाइफ टाइम हाई की बात करें ओ गॉड, ओ लाइफ टाइम हाई की तो आप बात कर रहे हो, अमेजिंग, 2012 में। तो अभी जो हम इसका स्टॉप लॉस लेके चलेंगे वो दो रुपये का इसका स्टॉप लॉस लेके चलेंगे और स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस हमारा दो रुपये का होगा और आराम से इसका हम स्टॉप लॉस ट्रेल करते चलेंगे और यहाँ पे इसको हम कैरी करेंगे। मेरा ये टारगेट है इसमें और मैं इसको एक लंबे टाइम के लिए मैं इस शेयर को बाई करूँगा और यहाँ पे मुझे अच्छा यहाँ पे जो फर्स्ट टारगेट है वो चार रुपये पंचानवे पैसे का, और जैसे ही ये टारगेट निकलेगा तो आप यहाँ पे देखोगे ये एक छोटा सा ये सात रुपये का जो ये एक हर्डल है यहाँ पे, और यहाँ पे ये एक छोटा सा बहुत ही बढ़िया यहाँ पे फिर से एक पैटर्न जनरेट होगा और उसके बाद कोई हर्डल नहीं है। यहाँ पे सीधे ये शेयर आपको यहाँ पे यहाँ रेजिस्टेंस फेस करेगा चौदह रुपये पे। तो हम धीरे धीरे अपने स्टॉप लॉस को जैसे ही चौदह रुपये वाला ये रेजिस्टेंस को बाहर निकलेगा आराम से ये यहाँ पे फिर से ये बाईस रुपये पे जाएगा। बाईस रुपये के बाद अब बाईस रुपये के बाद इसका फिर आराम से ये निकल के इस लेवल को यहाँ पे चौंतीस रुपये को, चौंतीस को जब ये निकलेगा तो आराम से इसको कोई भी रुकावट नहीं है, ये सीधा एक ज़बरदस्त रैली दिखा दिखाएगा हमें। तो ये था इसका जो हमारा दूसरा शेयर है, जो दूसरा हमारा शेयर है GTL infra, GTL infrastructure. अब <clears throat> एक्चुअली मैं इसको इसलिए इसको कवर किया हूँ कि इसको काफ़ी लोग इसको कवर किए कि जो अभी रिपोर्ट निकल के आई है सामने कि जो 5G spectrum के लिए जो टावर हैंडल करती हैं मेनली तीन कंपनियां हैं, तो जिसमें जीटीएल इंफ्रा भी है कि रोल प्ले कर सकता है। और जो जो न्यूज़ निकल के आ रही है कि ये एनसीएलटी में नहीं जाएगी ये कंपनी, तो आने वाले टाइम में जो भी न्यूज़ बेस या जिस बेस पे भी मैं इसका फंडामेंटल बिल्कुल भी नहीं एग्री करता हूँ, कहीं से भी आ, कुछ ऐसा दिख नहीं रहा है। बट इसका मैंने एक चीज़ देखी, प्रमोटर्स की जो हिस्सेदारी है उसमें प्रमोटर्स के पास तो कुछ भी आ, माल नहीं है, लेकिन एफ आईज के पास 1.9 मतलब 2% का माल है, और डी आईज के पास में, डी आईज में आप देखोगे तो 51% का माल है, जिसमें से आप देखोगे तो आ, सारे जो जितने भी बैंक हैं Central bank, bank of Baroda, Punjab, ये आईसीआईसीआई बैंक, ठीक है, बैंक ऑफ इंडिया, एलआईसी, इनके पैसे इसमें लगे हुए हैं। और पब्लिक में भी आप देखोगे तो पब्लिक में भी लगभग अट्ठारह, साढ़े अट्ठारह परसेंट माल ये आईडीबीआई ट्रस्टशिप कुछ करके services, European project and aviation करके है, तो इन सब के पास आ, माल है। और इसमें मैं जो मेन मेरा मोटिव है, मैंने जो इसमें एंट्री ली है फ्राइडे को, मैंने इसमें एंट्री ली इस वजह से लिया कि इसमें एक कप एंड हैंडल पैटर्न बना था और उसका ब्रेकआउट दिया और उस टारगेट से ऊपर भी शेयर निकला, ये था। और बहुत ही खूबसूरत तरीके से इसने अपना टारगेट अचीव किया और कोई हर्डल ना होने की वजह से उससे ऊपर भी ये निकलने की कोशिश किया, बट अभी थोड़ी इसमें प्रॉफिट बुकिंग आई। ये आप देखोगे यहाँ से इसने निकला और ये जो इसका ये टारगेट, जो टेक्निकल टारगेट आ रहा था वो तीन रुपये पाँच पैसे का आ रहा था और ये उससे ऊपर तक निकला, तीन रुपये नब्बे पैसे का एक बार हाई बनाया और बेसिकली तीन रुपये पैंसठ पैसे उससे ऊपर गया, क्योंकि यहाँ पे कोई वो नहीं था। यहाँ एक रेजिस्टेंस फेस किया इसने, ये इसने यहाँ पे एक रेजिस्टेंस फेस किया और ये आप देखोगे वहीं से वापस आया और वापस आया ठीक अपने ठीक अपने ब्रेकआउट लेवल को कितना बढ़िया टेस्ट किया यहाँ पे इसने, बहुत ही अच्छे से टेस्ट किया। ध्यान नहीं गया इस शेयर को यहीं पकड़ना था, बट <laughs> थोड़ा लेट हो गया। अभी भी इसमें ऊपर की तरफ बहुत पोटेंशियल दिख रहा है। तो फिर से ये अभी यहाँ से अगर हम देखें तो अभी करंट में भी अगर हम यहाँ पे भी पोजीशन बनाए तो 56% का यहाँ से हमें सीधा सीधा प्रॉफिट दिख रहा है। और जो हमारा स्टॉप लॉस होगा वो एक रुपये पच्चीस पैसे का, एक रुपये पच्चीस पैसे का हमारा स्टॉप लॉस होगा। और आराम से इसमें मैंने इसमें यहाँ, यहाँ पे पोजीशन बनाई थी लगभग दो रुपये बीस पैसे के आसपास, ऐसे ही कुछ है। और मेरा जो स्टॉप लॉस मैं लेके चलूँगा एक रुपये पच्चीस पैसे का, और इसमें आराम से इसको ट्रेल करते हुए हम इसमें एक अच्छा, जैसे इस लेवल को निकलेगा तो फिर कोई आगे इस पर हर्डल नहीं है और हमें ये वाला ये टारगेट अचीव होता हुआ सात रुपये का दिखेगा, जो कि यहाँ से अगर हम यहाँ से देखें तो आराम से दो सौ सैंतीस परसेंट का रिटर्न हमें यहाँ पे दिखेगा। और ये जब ऐसी चीज़ें एक बार चलती हैं तो फिर रुकने का नाम नहीं लेती हैं। तो देखते हैं। और यहाँ पे आप देखोगे ये यहीं पर ये एक इसका रेजिस्टेंस है, स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, यहाँ पे ये फेस कर सकता है। और अगर इसको, इस रेजिस्टेंस को अगर ये सक्सेसफुली ब्रेक कर लेता है तो फिर बहुत ही बढ़िया ऊपर की तरफ। तो देखते हैं, अभी तो फिलहाल हम स्टॉप लॉस को ट्रेल करते रहेंगे और टेलीग्राम पे अपने उसमें अपडेट भी करते रहेंगे। तो ये बेसिकली दो पैनिक स्टॉक थे।
जिसमें से मैंने जीटीएल को बाई कर लिया हूँ और गोयनका को ट्राई कर रहा हूँ फ्राइडे से, बट एग्जीक्यूट नहीं हो पा रहा है ऑर्डर क्योंकि अपर सर्किट लगा हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं ब्रेक के बाद। और ये कोई भी हमारी रिकमेंडेशन नहीं है आप लोगों को, अपना आप रिसर्च करिए। ये मैं एक्चुअली जितनी मेरी समझ है उस हिसाब से मैं रिसर्च करके और टेक्निकल फंडामेंटल देख के बाई करता हूँ। और तो ये चीज़ अपना जो भी थोड़ा बहुत आता है मेरे को, मैं आप लोगों के साथ शेयर करना कर देता हूँ। तो मिलते हैं ब्रेक के बाद। जय हिंद, जय भारत।